हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये BPSC Previous YEAR QUESTIONS का एनालिसिस सीरीज है। उन्नीस सौ बानवे से अब तक जितने भी एग्जाम हो चुके हैं या जितने भी पेपर हो चुके हैं उन सभी पेपरों को एनालिसिस करेंगे और सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट जो है प्रश्नों को हम लोग एनालिसिस करेंगे। इससे पहले वाले सेशन में हम लोगों ने 85 तक प्रश्नों को अच्छे से DISCUSS किया था। आज का जो सेशन होगा 86 से स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ भी अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल की कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। ये बीपीएससी के अलावा किसी अदर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण सीरीज है, तो दो से तीन बार इस सीरीज को रिवाइज कर लीजिएगा। 86 नंबर जो क्वेश्चन है, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया? मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया है? तो सात श्रेणियों में। मेगास्थनीज, इसकी पुस्तक का नाम है इंडिका। मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में भारतीय समाज को सात श्रेणियों में विभाजित किया है। दार्शनिक, कृषक, पशुपालक, कारीगर, योद्धा, निरीक्षक और सभासद। देखिए, याद रखिएगा, मेगास्थनीज भारतीय समाज में दास प्रथा के प्रचलित होने का उल्लेख नहीं करता है और मौर्य काल में कोई भी व्यक्ति न तो अपनी जाति से बाहर विवाह कर सकता था और न ही उससे, न ही उसे भिन्न पेशा ही अपना सकता था। यानी वो जिस जाति का था उसी जाति में वो विवाह कर सकता था और उसके वंश में, यानी उसके दादा परदादा फादर जो पेशा को अपनाए हुए थे वही पेशा वो, वो भी अपना सकता था, उससे भिन्न पेशा अपनाने की उसे इजाजत नहीं थी। प्रश्न संख्या 87 है, मौर्य समाज का सात वर्गों में विभाजन का विशेष रूप से उल्लेख किया गया है। किसमें किया गया है, किसके द्वारा किया गया है, आप बताइए। तो देखिए, अगर बात करें तो मौर्य समाज का सात वर्गों में विभाजन का विशेष रूप से उल्लेख किया गया है मेगास्थनीज की पुस्तक इंडिका में। सात श्रेणियों में समाज को जो है बांटा गया है। 88 है, Periplus of the Erythraean Sea किसने लिखी? Periplus of the Erythraean Sea किसने लिखी? तो देखिए, इसका सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। जिसने लिखा था उसका नाम जो है गुमनाम है, नाम उजागर नहीं है। Periplus of the Erythraean Sea एक ग्रीको रोमन, याद रखिए ग्रीको रोमन पेरिप्लस है और यह रोमन मिस्र के बंदरगाहों से नेविगेशन और व्यापार के अवसरों का वर्णन करता है। इसे लगभग 60 ईस्वी में अलेक्जेंड्रिया के एक अनाम नाविक ने लिखा। इसने भारत से आयात और निर्यात की जाने वाली वस्तुओं का भी उल्लेख किया है। 89 है, वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है।
वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का जिक्र किया गया है वह स्रोत कौन सा है? तो याद रखिएगा इंडिका। पाटलिपुत्र नगर का प्रशासन, पाटलिपुत्र की जो नगर है, पाटलिपुत्र के जो नगर प्रशासन था, मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में इसको जो है जिक्र किया, ठीक है। मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र के नगर परिषद की पांच पांच सदस्यों वाली छह समितियों का उल्लेख किया है और वह नगर के पदाधिकारियों को एस्टिनोमोई कहता है। जो मेगास्थनीज है अपनी पुस्तक इंडिका में पाटलिपुत्र के नगर परि, नगर परि, जो नगर परिषद के जो पदाधिकारी थे, नगर के जो अधिकारी थे, उसको जो है अपने पुस्तक में क्या बोला, एस्टिनोमोई कहता है उन पदाधिकारियों को। प्रश्न संख्या 90 में पूछा गया कि पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? पाटलिपुत्र को किस शासक ने सबसे पहले अपनी राजधानी बनाई? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाने वाला सर्वप्रथम जो शासक था चंद्रगुप्त मौर्य था, यानी ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पाटलिपुत्र की स्थापना गंगा और सोन नदी के संगम पर हुआ है। हर एक देखिए, हर एक वंशीय शासक उदय ने इस नगर की स्थापना की थी पाटलिपुत्र की, और अपनी राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित की थी, किंतु विकल्प में उदय नहीं है तो चंद्रगुप्त मौर्य सही विकल्प हो जाएगा। इसका सही जवाब है वास्तविक में अगर बात की जाए तो उदयन, अगर ऑप्शन में उदय नहीं है तो चंद्रगुप्त मौर्य इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न संख्या 91 है, इनमें से किसने सर्वप्रथम व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया? बताइए। इनमें से चार ऑप्शन हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि निम्न इन निम्न इन चार ऑप्शनों में से किसने सर्वप्रथम व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा, इसका सही जवाब बताइए वीमा कडफिसेस, यानी ऑप्शन जो सी है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, वीमा कडफिसेस। ये कुषाण शासकों के द्वारा व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का जो है प्रचलन आरंभ किया गया। भारतीय उपमहाद्वीप में उनका सबसे महत्वपूर्ण योगदान था। कुषाण शासक बीमा कदफिसेस को स्वर्ण मुद्राओं के प्रचलन का श्रेय प्राप्त है, तो वीमा कदफिसेस याद रखिएगा। 92 है, कला की गंधार शैली निम्न समय में फली फूली। किसके समय में कला की जो गंधार शैली है फली फूली? तो याद रखिएगा कुषाण शासक कनिष्क के शासनकाल में कला के क्षेत्र में दो स्वतंत्र शैलियों का विकास हुआ। ये जो दो स्वतंत्र शैली थे, गंधार शैली था और मथुरा शैली था, और इन दोनों को कनिष्क की ओर से पर्याप्त जो है प्रोत्साहन दिया गया।
इन शैलियों को फलने फूलने का कनिष्क के समय में बहुत ज्यादा मौका मिला, इसीलिए गंधार कला, याद रखिएगा, इसीलिए इसको जो है आ, कह सकते हैं कि जो कनिष्क है, कनिष्क के समय में इन शैलियों के फलने फूलने का जो अवसर है काफी ज्यादा मिला और फले फूले काफी इन्होंने अपना जो है अपने शैली को विस्तृत किया, विकास किया। और गंधार कला यूनानी कला से प्रभावित थी, याद रखिएगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कि कला की गंधार शैली जो है किसके समय में फली फूली, तो इसका सही जवाब हो जाएगा कुषाणों के समय में। अगर नाम पूछा जाए तो कनिष्क कनिष्क के शासनकाल में ये जो शैली है काफी फला फूला। 93 है, इनमें से किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की? जो चौथा बौद्ध संगति हुआ था कश्मीर में हुआ था, किसके शासनकाल में हुआ था और उसके अध्यक्ष कौन थे, आप कमेंट करके बताइएगा। तो चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में कहां पर हुआ था बताइए, इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए चतुर्थ बौद्ध संगति जो है आ, याद रखिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित किसके द्वारा किया गया था, किसके शासनकाल में किया गया था, तो कनिष्क के शासनकाल में। और कहां पर हुआ था, तो कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था। ठीक है, तो बौद्ध धर्म की चतुर्थ संगति कुषाण शासक कनिष्क के राजकाल में जो है कश्मीर के कुंडलवन में हुआ और इसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी और अश्वघोष इसके उपाध्यक्ष थे। तो अध्यक्ष भी थे, उपाध्यक्ष भी थे। अध्यक्ष वसुमित्र थे, उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। इस सभा में महासांघिकों का वर्चस्व था। यहाँ बौद्ध ग्रंथों के कठिन अंशों पर सम्यक विचार किया गया। प्रत्येक पिटक पर भाष्य लिखकर उन्हें विभाषा शास्त्र नामक टीकाओं में संकलित कर दिया गया। इसी समय बौद्ध धर्म हीनयान और महायान नामक दो स्पष्ट संप्रदायों में विभक्त हो गया। चतुर्थ बौद्ध संगति में ये जो बौद्ध धर्म था विभक्त हुआ दो संप्रदायों में, हीनयान और महायान में। 94 है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो कण्व, याद रखिएगा। शुंग वंश का अंतिम राजा देवभूति अपने अमात्य वसुदेव के षड्यंत्रों के द्वारा मारा गया। ठीक है, वसुदेव ने जिस नवीन राजवंश की नींव डाली उसको बोलते हैं कण्व वंश या कण्वायन। ठीक है, शुंगों के समान यह भी एक ब्राह्मण वंश था। 95 नंबर है, राजा खारवेल का नाम जुड़ा हुआ है। राजा खारवेल का जो नाम जुड़ा हुआ है किसके साथ जुड़ा हुआ है आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो राजा खारवेल का जो नाम जुड़ा हुआ है हाथी गुफा लेह के साथ जुड़ा हुआ है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी।
कलिंग का चेदी शासक खारवेल प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम सम्राटों में से एक था। बहुत ही महारा ये जो सम्राट था, मतलब कि अनेक महानतम में इसका नाम भी एक महानता के रूप में जो है जोड़ा गया। उड़ीसा प्रांत के भुवनेश्वर से तीन मील की दूरी पर स्थित उदयगिरी पहाड़ी की हाथी गुफा से उसका एक बिना तिथि का अभिलेख प्राप्त होता है। इसमें खारवेल के बचपन, शिक्षा, राजाभिषेक और राजा होने के बाद से तेरह वर्षों तक के शासन काल की घटनाओं का क्रमबद्ध विवरण दिया गया है। यही अभिलेख खारवेल के इतिहास जानने का एकमात्र स्रोत है। 96 है, नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? नगरों की क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा गुप्त काल, यानी ऑप्शन ए। गुप्त काल में नगर जो है क्रमिक पतन की ओर अग्रसर हुआ, इसका पतन प्रारंभ हो गया। संपूर्ण गंगा घाटी में जो शहर पहले अत्यंत समृद्ध अवस्था में थे, फले फूले हुए थे, उनमें से अधिकांश को गुप्त युग में या तो त्याग दिया गया या वहां के अवसन में क्या कर दिया गया, पर्याप्त मतलब कि विघटन हुआ, उसके जो फलने फूलने का जो दौर था वो समाप्त होने लगा। पाटलिपुत्र जैसा महत्वपूर्ण नगर वेनस्यांग के आगमन तक गांव बन गया। मथुरा जैसा महत्वपूर्ण नगर और कुम्हरार, सोनपुर, सोगौरा और उस प्रदेश में जो है गंगा घाटी के अनेक महत्वपूर्ण केंद्र हरास के ही प्रमाण प्रस्तुत करते हैं। इनकी पतन जो है मतलब कि क्रमिक रूप से अग्रसर रहा। 97 है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? तो इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, अगर बात करें तो ऑप्शन ई बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ई कैसे? गुप्त काल में बंगाल में ताम्रलिप्ति एक प्रमुख बंदरगाह था, ताम्रलिप्ति, जहां से उत्तर भारत के साथ दक्षिण पूर्व एशिया, चीन, लंका, जावा और सुमात्रा आदि देशों के साथ व्यापार होता था। पश्चिमी भारत का प्रमुख बंदरगाह भृगु कच्छ यानी भड़ौच था, जहां से पश्चिमी देशों के साथ समुद्री व्यापार होता था। और इसके अलावा अगर बात करें तो कल्याण तथा बॉम्बे से भी उत्तर भारतीय व्यापार होता था। 98 है, किस शासक वंश ने मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया, गांव अनुदान में दिया, दान में दिया? तो किसके आ, किस शासक वंश ने, ठीक है, किस वंश ने मंदिर और ब्राह्मणों को सबसे ज्यादा जो है ग्राम यानी गांव अनुदान में दिया था? तो इसका सही जवाब क्या होगा बताइए।
इसका सही जवाब हो जाएगा गुप्त वंश। किस वंश ने, किस शासक वंशों ने मंदिर और ब्राह्मणों को सबसे ज्यादा ग्राम अनुदान में दिया था? तो गुप्त वंश ने। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है और इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, अगर बात किया जाए तो गुप्त वंश के शासकों ने मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे ज्यादा जो है गांव को मतलब कि दान में दे दिया, गांव अनुदान में दिए। गुप्त लेखों में जिन भूमि दानों का उल्लेख किया गया है उससे यह स्पष्ट हो जाता है कि भूमि दान के साथ साथ गांव के भूमि से उत्पन्न होने वाली आय भी ग्रहीता को सौंप दी जाती थी। जो जिसको दान में दिया गया था उनको यह आय सौंप दी जाती थी। 99 है, गुप्त युग में भूमि राजस्व की दर क्या थी? गुप्त युग में भूमि राजस्व की जो दर थी वो क्या थी? तो उपज का बताइए छठा भाग। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। उपज का छठा भाग भूमि राजस्व की जो दर थी ये निर्धारित थी, भूमि राजस्व के रूप में दिया जाता था। गुप्त काल में जो लोग राजकीय भूमि पर कृषि करते थे उन्हें अपनी उपज का एक भाग राजा को कर के रूप में देना पड़ता था, जो षष्ठांश होता था, छठा भाग होता था। गुप्त अभिलेखों में भूमि कर को जो है उद्रंग तथा भाग कर कहा गया है। उद्रंग तथा भाग कर, याद रखिएगा ये दोनों वर्ड बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रश्न संख्या हंड्रेड है, भागवत संप्रदाय के विकास में किसकी देन अत्यधिक थी? भागवत संप्रदाय के विकास में किसकी देन अत्यधिक थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा गुप्त, डी ऑप्शन। भागवत अथवा वैष्णव धर्म का चरमोत्कर्ष गुप्त राजाओं के शासन काल में हुआ। गुप्त नरेश वैष्णव मतानुयायी थे, उन्होंने इसे अपना राजधर्म बनाया था। अधिकांश शासक जो थे वो परम भागवत की उपाधि धारण करते थे। विष्णु का वाहन गरुड़ गुप्तों का राज चिन्ह था। 101 नंबर में पूछा गया कि इनमें से किसने पहली बार यह व्याख्या की थी कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमने के कारण प्रतिदिन सूर्योदय सूर्योदय एवं सूर्यास्त होता है। तो पृथ्वी अपने धुरी पर घूमने के कारण प्रतिदिन सूर्योदय तथा सूर्यास्त करता है, और यह व्याख्या किसने पहली बार मतलब की दी? यह बात किसने कही कि जो पृथ्वी है अपनी धुरी पर घूमने के कारण जो है प्रतिदिन सूर्योदय और सूर्यास्त होता है? तो आर्यभट्ट, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आर्यभट्ट प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने यह बात कही कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमने के कारण ही आ, उसका जो दिन और मतलब कि सूर्योदय और जो सूर्यास्त होने का जो क्रम है इसी कारण होता है। 102 नंबर है, इनमें से कौन गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में अपने कार्य के लिए जाने जाते थे?
चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि निम्न में से कौन गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में अपने कार्य के लिए जाने जाते थे। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन, बताइए, इसका सही जवाब हो जाएगा option E, correct option E है। कैसे ई ऑप्शन है तो इसके बारे में देख लेते हैं। सुश्रुत को शल्य क्रिया का जनक कहा जाता है। सुश्रुत को शल्य क्रिया का जनक कहा जाता है। यह काशी के रहने वाले थे। इनका काल जो है लगभग 600 ईसा पूर्व माना जाता है। सौनक ऋग्वेद कालीन ऋषि थे। जो सौनक थे वो ऋग्वेद कालीन ऋषि थे। ऋग्वेद के समय में ये ऋषि थे। शूद्रक गुप्त कालीन नाटकार यानी साहित्यकार थे और सोमिला गुप्त कालीन नाटकार हैं, जिसे कालिदास ने भास और कवि पुत्र के साथ याद किया है। इस प्रकार गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में उपयुक्त में से किसी ने कार्य नहीं किया था। बिहार लोक सेवा आयोग ने अपने प्रारंभिक उत्तर पत्रक में जो है इसका सही उत्तर जो माना था ये माना है। लेकिन इस काल का प्रारंभ जो है, चूंकि गुप्त काल का जो प्रारंभ है 275 एडी यानी श्री गुप्त से प्रारंभ होता है, जो सुश्रुत के मान्य काल यानी 600 बीसी से 1500 बीसी से करीब 1000 वर्ष बाद का है। इसलिए सुश्रुत को गुप्त काल के समकालीन मानना औचित्यपूर्ण नहीं है। तो याद रखिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। चीनी यात्री ह्वेन त्सांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? चीनी यात्री ह्वेन त्सांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? इसका सही जवाब हो जाएगा नालंदा विश्वविद्यालय में। देखिए, यहां से दो तीन प्रश्न पूछने की जो संभावना है काफी ज्यादा है। जैसे पूछा जा सकता है कि ह्वेन त्सांग किसके शासनकाल में भारत आया था, या ह्वेन त्सांग के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति का नाम क्या था। तो दो प्रश्न है, इसको ध्यान में रखिएगा। चीनी यात्री ह्वेन त्सांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। छह सौ सैंतीस ईस्वी में ह्वेन त्सांग नालंदा विश्वविद्यालय गया। इस समय यहाँ के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। ह्वेन त्सांग जब भारत आया था और जब ये नालंदा विश्वविद्यालय गया तो उस समय आचार्य शीलभद्र नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति थे और लगभग डेढ़ वर्ष तक नालंदा में निवास करके उसने योग शास्त्र का अध्ययन किया। इसके बाद वह बंगाल, उड़ीसा, धान्य कटक होता हुआ कांची पहुंचा और अपनी यात्रा के दूसरे दौर में ह्वेन त्सांग पुनः नालंदा आया और व्याख्यान दिए। प्रश्न संख्या 104 है, ह्वेन त्सांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर कौन सा था? ह्वेन त्सांग की भारत, भारत में यात्रा के समय जब ह्वेन त्सांग भारत यात्रा किया था उस समय की अगर बात करें तो सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए जो सबसे प्रसिद्ध नगर था उस नगर के नाम था मथुरा, यानी बी ऑप्शन।
चीनी यात्री ह्वेनसियांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। मथुरा एक औद्योगिक नगरी थी। अर्थशास्त्र से ज्ञात होता है कि इसके सूती वस्त्र उत्कृष्ट के लिए जो है उत्कृष्टता यानी अच्छे उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था ये जो मथुरा था। और ह्वेनसियांग ने मथुरा की आर्थिक समृद्धि और व्यापारिक प्रगति की पुष्टि की है। वह लिखता है कि मथुरा के बाजारों में बिकने वाली वस्तुएं काफी सजा कर जो है रखी जाती थी। प्रश्न संख्या 105 है, कवि बाण निवासी था कहाँ का? जो कवि बाण थे ये कहाँ के निवासी थे? तो पाटलिपुत्र के। बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे, ये पाटलिपुत्र क्षेत्र के निवासी थे। हर्षचरित्र, कादम्बरी, चंडी शतक इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। प्रश्न संख्या नेक्स्ट जो है, देखिए 106 में पूछा गया कि चीनी यात्री इत सिंह ने बिहार का भ्रमण कब किया था? चीनी यात्री इत सिंह ने बिहार का भ्रमण किया लगभग कब? कब लगभग इसने भ्रमण किया था? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। चीनी यात्री इत सिंह 671 या 672 ईस्वी में जब वह युवक था तो अपने 37 बौद्ध सहयोगियों के साथ बौद्ध धर्म के अवशेषों को देखने की इच्छा से उसने पाश्चात्य विश्व का भ्रमण करने का निश्चय किया। वह दक्षिण के समुद्री मार्ग से होकर भारत आया। 675 से 685 ईस्वी तक नालंदा विश्वविद्यालय में इसने अध्ययन किया और छह सौ तिरानवे से चौरानवे के बीच लगभग सुमात्रा होता हुआ वह चीन लौट गया। प्रश्न संख्या 107 है, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान ने किसके शासनकाल में भारत की यात्रा की? प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान ने किसके शासनकाल में भारत की यात्रा की थी? इसका सही जवाब दीजिए। इसका सही जवाब हो जाएगा चंद्रगुप्त सेकंड, यानी बी ऑप्शन, चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रम विक्रमादित्य के शासनकाल में चीनी यात्री फाह्यान ने भारत के विभिन्न स्थानों का भ्रमण किया था। प्रश्न संख्या 108 है, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो सही जवाब है कुमार गुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कुमार गुप्त थे। वेनसियांग के अनुसार अगर बात करें तो नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक शक्रादित्य था, जिसने बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों के प्रति महती श्रद्धा के कारण इसकी स्थापना करवाई थी। शक्रादित्य की पहचान कुमार गुप्त प्रथम से की जाती है। कुमार गुप्त की प्रसिद्ध उपाधि महेंद्रादित्य थी।
प्रश्न संख्या 109 है, ताम्रपत्र लेख दर्शाते हैं कि प्राचीन काल में बिहार के राजाओं का संपर्क था किनसे? ताम्रपत्र जो लेख है यह बताता है कि प्राचीन काल में बिहार के राजाओं का जो संपर्क था वो जावा सुमात्रा से था, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पालवंशी शासक देवपाल बौद्ध मतानुयायी था, लेखों में उसे परम सौगात कहा गया है। तो याद रखिएगा देवपाल को जो है लेखों में उसे परम सौगात कहा गया है। और उसने जावा के शैलेंद्र वंशी शासक बालपुत्र देव के अनुरोध पर उसे नालंदा में एक बौद्ध विहार बनवाने के लिए पांच गांव दान में दिए थे। प्रश्न संख्या 110 है, स्वर्ण भूमि का वह राजा कौन था जिसने नालंदा में एक बौद्ध विहार की स्थापना की तथा उसके रख रखाव के लिए अपने दूत के द्वारा देवपाल से पांच गांव दान में देने के लिए प्रार्थना की? सुवर्ण भूमि का वह राजा कौन था जिसने नालंदा में एक बौद्ध विहार की स्थापना की तथा उसके रख रखाव के लिए अपने दूत के द्वारा देवपाल से पांच गांव दान में देने के लिए जो है प्रार्थना की? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए। देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा option C Balputra Dev. C option बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। स्वर्ण भूमि याद रखिएगा, जो स्वर्ण भूमि है, स्वर्ण भूमि के शासक बालपुत्र देव ने नालंदा में एक बौद्ध विहार की स्थापना की, उसके रख रखाव के लिए अपने दूत के द्वारा देवपाल से पांच गांव देने के लिए, दान देने के लिए जो है प्रार्थना की थी। 111 है, नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश के कारण थे। नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश का कारण बताइए कौन थे? तो मुसलमान विनाश करने के, जिनका विनाश, जो नालंदा विश्वविद्यालय विनाश के कारण में मुसलमान का योगदान ज्यादा था। नालंदा विश्वविद्यालय बख्तियार खिलजी के अधीन तुर्क मुस्लिम आक्रमणकारियों के द्वारा नष्ट किया गया था। यह भारत में बौद्ध मत के पतन के लिए अंतिम प्रहार के रूप में देखा जाता है। प्रश्न संख्या 112 है, खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण में सहयोगी थे। खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण में सहयोगी थे कौन? खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण में जो सहयोगी थे वो थे चंदेल, चंदेल शासक। खजुराहो के मंदिर चंदेल राजाओं के समय 950 से 1050 ईस्वी के बीच बनाए गए। यहाँ के मंदिरों में कंदरिया महादेव का मंदिर सर्वोत्तम है। कंदरिया महादेव का मंदिर से रिलेटेड प्रश्न भी कई बार पूछे गए, इसको ध्यान में रखिएगा। और खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। प्रश्न संख्या 113 है, विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम क्या है? विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम है धर्मपाल। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। विक्रमशिला का विश्वविद्यालय बिहार के भागलपुर जिले में स्थित था। इसकी स्थापना पाल वंश के धर्मपाल ने की थी। दीपंकर, याद रखिए, दीपंकर, दीपंकर श्री ज्ञान जो उपाध्याय अतीस के नाम से प्रसिद्ध थे, यहाँ के सर्वाधिक प्रसिद्ध विद्वान थे और ये तिब्बत भी गए थे।
प्रश्न संख्या 114 है, निम्नलिखित राजवंशों में से किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? निम्नलिखित राजवंशों में किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ है? तो कदम, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, याद रखिएगा। इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए संगम, संगम साहित्य में केवल चोल, चेर और पांडे राजाओं के उद्भव और विकास का विवरण जो है प्राप्त होता है। इन राज्यों के विविध राजाओं के शासनकाल का स्पष्ट निर्धारण संभव न होने पर भी संगम साहित्य से कृष्णा नदी के दक्षिण में सुदूर प्रायद्वीप तक राजनीतिक गतिविधियों पर पर्याप्त जो है प्रकाश पड़ता है। प्रश्न संख्या 115 है, संगम युग में उरयूर किसके लिए विख्यात था? उरयूर याद रखिएगा किसके लिए विख्यात था? तो उरयूर जिसके लिए विख्यात था वो था कपास। याद रखिएगा कपास के व्यापार का यह महत्वपूर्ण केंद्र था। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में अवस्थित कावेरी नदी के तट पर उरयूर संगमकालीन चोलों की राजधानी थी। यह कारी और वरणाम नामों से भी प्रसिद्ध था। संगम युग में उरयूर कपास और सूती वस्त्रों का यह बहुत बड़ा केंद्र था। 116 मुद्रा राक्षस का लेखक निम्न में से कौन है? मुद्रा राक्षस के लेखक कौन था? मुद्रा राक्षस के लेखक हैं विशाख दत्त, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। मुद्रा राक्षस की रचना विशाख दत्त ने की थी। इस ग्रंथ में मौर्य इतिहास, जैसे कि याद रखिएगा मौर्य इतिहास मुख्यतः चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन पर प्रकाश पड़ता है। इस ग्रंथ, इस ग्रंथ से मौर्य इतिहास का जो है पता चलता है। और मौर्य इतिहास में अगर बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन पर प्रकाश पड़ता है इस आ, मतलब कि ग्रंथ में। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल तथा कुलहीन कहा गया है और धुंडी राज ने मुद्रा राक्षस पर टीका लिखी। किसने? धुंडी राज ने। प्रश्न संख्या 117 है, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? पृथ्वीराज रासो के लेखक हैं, बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार यह प्रश्न पूछा गया है। पृथ्वीराज रासो के लेखक है चंद बरदाई, यानी डी ऑप्शन। चौहान वंशी शासक पृथ्वीराज तृतीय यानी राय पिथौरा के दरबारी कवि चंद बरदाई ने पृथ्वीराज रासो की जो है रचना की थी। 118 है, स्वप्न वासवदत्ता के लेखक कौन है? स्वप्न वासवदत्ता के लेखक कौन है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा भास। महाकवि भास के नाम से तेरह नाटक उपलब्ध हैं, जिन्हें 1909 में श्री टी गणपति शास्त्री ने ट्रावनकोर राज से प्राप्त किया था। इन नाटकों के नाम है प्रति, याद, याद रखिएगा ये जो भास के जो तेरह नाटक हैं, इन तेरह नाटकों का नाम याद रखिएगा। इनमें से कोई भी प्रश्न जो है इसके आधार पर पूछा जा सकता है। तो पहला है प्रतिज्ञा युगंधरायण, प्रतिज्ञा युगंधरायण। दूसरा है स्वप्न वासवदत्ता, तीसरा है उरुभंग, चौथा है दूतवाक्य, पंचरात्र, बाल चरित्र, धूत दूत घटोचक, कर्णभार, मध्य, याद रखिए, मदमयो, मदमयवा योग्य, प्रतिमा नाटक, अभिषेक नाटक, अविमारक एवं चारुदत्त। ये तेरह नाटक जो है ये भास के द्वारा लिखे गए जो कि उपलब्ध हैं, इसको ध्यान में रखना है। इसके बाद प्रश्न संख्या 119 में पूछा गया कि कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा? कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा? तो कालिदास ने। कुमार संभव महाकाव्य की रचना महाकवि कालिदास ने की थी। इसमें सत्रह सर्ग हैं जिनमें प्रकृति चित्रण और कार्तिकेय की जन्म कथा जो है वर्णित किया गया है। प्रश्न संख्या 120 है, किरातार्जुनीयम पुस्तक किसने लिखी? किरातार्जुनीयम पुस्तक के लेखक कौन है बताइए? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो भारवी, डी ऑप्शन। किरातार्जुनीयम पुस्तक के लेखक भारवी है। इस पुस्तक की कथा वस्तु महाभारत से ली गई है। इसमें अर्जुन और किरात वेशधारी शिव के बीच युद्ध का वर्णन है। 121 है, उस स्रोत का नाम बतलाएं, उस स्रोत का नाम बतलाएं जो प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है। वह स्रोत कौन सा है जो प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन, बताइए, इसका सही जवाब हो जाएगा मिलिंद पनहो, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। मिलिंद पनहो जो है ये प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों के संदर्भ में मौन है, कुछ इसका व्याख्या नहीं है। पाली भाषा में बौद्ध भिक्षु नागसेन के द्वारा लिखित मिलिंद पनहो में नागसेन और हिंद एवं शासक मेनांडर के बीच वार्तालाप का वर्णन किया गया है। यह भी प्रश्न कई बार पूछा गया है कि मिलिंद पनहो में किनके किनके बीच का वार्तालाप है, तो नागसेन और हिंद एवं शासक मेनांडर, इन दोनों के बीच के वार्तालाप को वर्णित किया गया है। इसमें व्यापारिक मार्गों का वर्णन नहीं मिलता है। 122 है, हर्ष चरित्र नामक पुस्तक किसने लिखी? हर्ष चरित्र नामक पुस्तक किसने लिखी? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। हर्ष चरित्र नामक पुस्तक के लेखक हैं बाणभट्ट। हर्ष चरित्र ग्रंथ की रचना जो है सुप्रसिद्ध लेखक बाणभट्ट ने की थी। यह वर्धन वंश के इतिहास का प्रमुख स्रोत है और यह एक आख्यायिका है जिसमें लेखक अपने समकालीन समकालीन शासक और उसके पूर्वजों के जीवन वृत्त का वर्णन प्रस्तुत करता है। 123 चोल वंश का संस्थापक कौन था? चोल वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए विजयालय, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो प्रश्न संख्या प्रश्न संख्या जो अच्छा इसके बारे में अगर बात करें तो चोल साम्राज्य की स्थापना विजयालय ने किया था, जो प्रारंभ में पल्लवों का एक सामंती सरदार था। उसने 850 ईस्वी में तंजौर को अपने अधिकार में कर लिया। तंजौर के शैव मंदिर या राज राजेश्वर या बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण राज राजा प्रथम के काल में हुआ था। 124 है, चोल काल किसके लिए प्रसिद्ध था? चोल काल किसके लिए प्रसिद्ध था बताइए।
तो चोल काल जो है किसके लिए प्रसिद्ध था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ग्राम पंचायत के लिए ये बहुत ही प्रसिद्ध था। चोल शासक की सबसे उल्लेखनीय विशेषता स्वायत्त शासी ग्रामीण संस्थाओं के संचालन में परिलक्षित होती है। ग्राम पंचायत के संदर्भ में इसको याद कर सकते हैं। ग्राम पंचायत चोल काल में प्रसिद्ध था। उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेख से ग्राम सभा के कार्य आदि का विस्तृत वर्णन जो है इसमें प्राप्त होता है। 125 है, कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? कौन सा मध्यकालीन भारतीय साम्राज्य व्यापक स्तर पर स्थानीय स्वशासन के लिए प्रसिद्ध था? इसका सही जवाब हो जाएगा चोल। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। और 126 है, दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्षक द्वार क्या कहलाते हैं? दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्षक द्वार क्या मतलब क्या कहलाते हैं? तो गोपुरम कहलाते हैं। दक्षिण भारत के मंदिर के आकर्षक द्वार को गोपुरम कहते हैं। पांड्यों चोलों के राजकाल में द्रविड़ शैली पनपती रही। पांड्य काल में मंदिर छोटे होते थे, किंतु उनके प्रांगण के चारों ओर अनेक प्राचीर बनाए जाते थे और इनके प्रवेश द्वार जो थे, जिन्हें गोपुरम कहा जाता था, भव्य, विशाल और प्रचुर मात्रा में शिल्पकारी से अलंकृत होते थे, शिल्पकारी की जाती थी। चोलकालीन वास्तुकला की विशेषता मंदिर नहीं बल्कि गोपुरम है, याद रखिएगा। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में मध्यकालीन भारत का जो इतिहास है, यानी मध्यकालीन भारत के इतिहास से जितने भी बीपीएससी में प्रश्न पूछे गए उन्नीस सौ बानवे से अभी तक का, उन सभी प्रश्नों को एनालिसिस करेंगे। तो आज का जो सेशन है यहीं पे स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट सेशन में मध्यकालीन भारतीय इतिहास को DISCUSS करेंगे। Thank you. आप अपना प्रतिक्रिया दे सकते हैं। आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।